तो दोस्तों आज 23 जुलाई 2023, कल 24 जुलाई मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के ऊपर। कल जब बाजार ओपन होगा शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे आपका कड़ी नजर होना चाहिए ये सारे इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर भी, ये सारे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के ऊपर भी। इनमें से दोस्तों पाँच से छः शेयर के अंदर कल करेक्शन होने का भी चांस है, जो कि शुरुआत में हम डिस्कस करेंगे और उसके पीछे रीजन क्या है सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो शुरुआत करेंगे एक ऐसा शेयर जो कि कल आपको 50% प्राइस ड्रॉप देखने का पूरा पूरा चांस है। तो कंपनी का नाम है इंडियन ऑटो कंपोनेंट। बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत अच्छे रिटर्न देने वाला शेयर है। एक्चुअली बात यह है कि कुछ टाइम पहले कंपनी ने अपने शेयर होल्डर के लिए one is to one ratio में बोनस का अनाउंसमेंट किया था और 24 तारीख यानी टुमारो कल उस बोनस का एक डेट है। तो जिस वजह से बेसिकली जो प्राइस है वो एडजस्टमेंट होगा, यानी जो प्राइस आज की डेट पे आपको दिख रहा है नौ सौ चौंसठ रुपये, ये लगभग आधा हो जाएगा, यानी 50% ड्रॉप हो जाएगा। तो कल अगर आपके पोर्टफोलियो में इस कंपनी का शेयर है और आपके पोर्टफोलियो में जो शेयर प्राइस है आधा देखने को मिला, तो आपको बिल्कुल ही चिंता करने की जरूरत नहीं है। नॉर्मली एक प्राइस एडजस्टमेंट जो कि हर एक बोनस और स्प्लिट के एक्स डेट में होता है, इवन डिविडेंड के एक्स डेट में भी होता है। अब बात करेंगे दूसरा कंपनी जो कि बहुत सारे अलग अलग स्टेटमेंट आ रहा है। किसी के स्टेटमेंट के अनुसार शेयर के अंदर तेज़ी होने का चांस है, किसी की स्टेटमेंट के अनुसार शेयर में गिरावट होने का चांस है। क्योंकि फ्राइडे के दिन हमने देखा था जब बाजार क्लोज हो गया था उसके ठीक बाद कंपनी का क्वार्टर वन का रिजल्ट आउट हुआ। नो डाउट कंपनी का जो क्वार्टर वन का रिजल्ट है इस बार काफ़ी ज़्यादा मार्केट को डिसअपॉइंट किया। अब बात यह है कि एनएसई की ऑफिशियल वेबसाइट में ऑलरेडी ए मॉडल लग चुका है, वो भी बाइंग साइड में। तो दोस्तों इसके बारे में आपका क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। क्या रिलायंस की शेयर के अंदर कल गिरावट होगा या तेज़ी देखने को मिलेगा? अब देखिए ये निफ्टी फिफ्टी का इंडिविजुअली सबसे ज़्यादा हाईएस्ट वेटेज वाला शेयर है और जिस वजह से कल अगर इसमें गिरावट हुआ या तेज़ी हुआ, कहीं ना कहीं ओवरऑल मार्केट के अंदर भी उसका इंपैक्ट आपको जरूर देखने को मिलेगा। और इसके ऊपर दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम थोड़ा डिटेल में बातचीत करेंगे, तो नेक्स्ट वाला वीडियो जरूर देखना और सबको रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। तीसरे कंपनी दोस्तों हमारे लिस्ट में है A U small finance bank. अब देखिए A U small finance bank में फिफ्टी फिफ्टी चांस है। मैं फिफ्टी फिफ्टी यहाँ पे एक बार लिख के देता हूँ। फिफ्टी फिफ्टी चांस इसीलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि देखिए A U small, small finance bank का कल सैटरडे के दिन रिजल्ट आउट हुआ था, अच्छी बात है। जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया, but quarter on quarter basis पे कुछ कुछ सेगमेंट पे काफ़ी ड्रॉप भी देखने को मिला, तो इसके ऊपर फिफ्टी फिफ्टी चांस है गिरावट होने का, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें वेदांता, अब देखिए वेदांत के ऊपर ज़्यादातर चांस ये है शेयर में करेक्शन हो सकता है। हो सकता है कि इस बार जो शेयर है मतलब कंपनी है साढ़े अठारह रुपये पर शेयर के अकॉर्डिंग डिविडेंड दिया, बट उसका मतलब ऐसा नहीं कि कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म किया। कंपनी के इस, इस बार जो क्वार्टर वन के नेट प्रॉफिट है बहुत ज़्यादा ड्रॉप देखने को मिला, बहुत गिरावट देखने को मिला। जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर फोर्टी परसेंट की ड्रॉप था जो नेट प्रॉफिट के अंदर। इवन कंपनी का जो टोटल इनकम है वहाँ पे भी काफ़ी अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला। तो वेदांता लिमिटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट शेयर है मार्केट के लिए, तो इसके ऊपर भी आपका नज़र होना चाहिए। बाकी देखिए डिविडेंड बेस्ड कंपनी अक्सर बहुत अच्छा डिविडेंड पे करते हैं शेयर होल्डर को, जिस वजह से लोग इसमें इन्वेस्ट करते हैं। तो अब बात करेंगे टाटा स्टील। अब देखिए टाटा स्टील जो कल मैं आपको एक तो नज़र रखने के लिए रिकमेंड दूंगा क्योंकि कल टाटा स्टील का क्वार्टर वन का रिजल्ट आउट होगा। दूसरा इंपॉर्टेंट बात यह है कि मार्केट का जो एनालिस्ट का मानना यह है कि इस बार टाटा स्टील का रिजल्ट खराब आएगा, नॉट इवन खराब बल्कि नेगेटिव में आएगा, मतलब लॉस कंपनी इस बार बुक करेगा। आप देख सकते हो यहाँ पे क्लियर कट मेंशन भी है कि टाटा स्टील में report loss in quarter one tomorrow, clear cut यहाँ पे मेंशन कर दिया, on weak realisation global headwind. तो बेसिकली यहाँ पे जो मार्केट का कहना यह है कि इस बार टाटा स्टील का रिजल्ट खराब आएगा और उसके साथ साथ लॉस भी आएगा। तो कल जो भी अपडेट आएगा मैं तुरंत आपको शेयर कर दूंगा वीडियो के थ्रू। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर है पेटीएम। अब देखिए पेटीएम का भी हमने देखा फ्राइडे के दिन जब बाजार क्लोज हो गया था, थोड़ा लेट नाइट पे इसका क्वार्टर वन का नंबर आउट हुआ और इस बार मतलब जो हमें देखा था क्वार्टर फोर लास्ट ईयर, उसके बाद क्वार्टर थ्री हो गया, क्वार्टर टू हो गया, क्वार्टर वन हो गया, तो बहुत शानदार हमें ड्रॉप देखने को मिला था। बट इस बार दोस्तों क्वार्टर वन की बात करें तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेस पे तो कंपनी अच्छा खासा परफॉर्म किया, अच्छा खासा मतलब रेवेन्यू के अंदर जंप था, जो नेट नेट लॉस था वो काफ़ी हद तक कम हुआ। बट क्वार्टरली जो रिजल्ट है वो कहीं ना कहीं फिर से लॉस बढ़ता हुआ नजर आया। मतलब जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे अगर हम कंपेयर करें रिजल्ट को तो लॉस जो है नैरो होने की जगह थोड़ा बढ़ चुका है, इंक्रीज हो चुका है। तो यहाँ पे भी मैं आपको बोलूँगा फिफ्टी फिफ्टी चांस है, ठीक है, शेयर में करेक्शन होने का, तो इसको भी आपको नज़र होना चाहिए। अब बाकी बात करेंगे, बहुत सारे ऐसे कंपनीज है जो कल रिजल्ट प्रेजेंट करेगा और उसके साथ साथ बहुत सारे कंपनी जो कि अच्छा रिजल्ट आया, जैसे कि कल सैटरडे के दिन हमने देखा आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड का रिजल्ट आउट हुआ था और सबको सच में दोस्तों शॉक्ड कर दिया कि कितना शानदार, देखिए इतने बड़े बैंक इतना शानदार ग्रोथ मेंटेन किया, वो बहुत बड़ी बात है। अगर आप देखोगे कंपनी का रिजल्ट, मैं आपको एक बार ऊपर ऊपर से जो हेडलाइन है मैं आपको दिखा के रखना चाहता हूँ। देखिए फोर्टी परसेंट जंप देखने को मिला नेट प्रॉफिट के अंदर, ठीक है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, बल्कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी काफ़ी अच्छा जंप था नेट प्रॉफिट के अंदर। अब ना केवल नेट प्रॉफिट बल्कि टोटल इनकम के अंदर भी काफ़ी शानदार जंप देखने को मिला, मार्जिन के अंदर भी काफ़ी इंप्रूवमेंट हुआ। तो ओवरऑल अगर हम बात करें जो आईसीआईसीआई बैंक का सैटरडे के दिन रिजल्ट काफ़ी अच्छा था, तो इसका इंपैक्ट डेफिनेटली देखने को मिल जाएगा। एक तो फ्राइडे के दिन तेज़ी के साथ ही क्लोजिंग दिया, मोस्ट प्रॉब्ली कल हज़ार का लेवल के ऊपर जाके क्लोजिंग देने का पूरा पूरा चांस है। Same to same Kotak Mahindra bank, कल सैटरडे के दिन इसका भी आईसीआईसीआई बैंक के साथ ही रिजल्ट आउट हुआ था और कोटक महिंद्रा का जो रिजल्ट है वो भी काफ़ी अच्छा था। जैसे कि आप देख सकते हो कि ओवरऑल बात करें, ये देखिए फिफ्टी परसेंट की हमें ग्रोथ देखने को मिला प्रॉफिट आफ्टर। कुछ कुछ यहाँ पे जो कंसोलिडेट को यहाँ पे मतलब हाईलाइट किया, किस कुछ जगह पे स्टैंड अलोन को हाईलाइट किया। स्टैंड अलोन रिजल्ट के अकॉर्डिंग सिक्सटी सेवन परसेंट की ग्रोथ हुआ और अगर हम बात करें कंसोलिडेट नेट प्रॉफिट का तो वहाँ पे फिफ्टी परसेंट के आसपास हमें ग्रोथ देखने को मिला, जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। ओवरऑल बात करें तो कोटक महिंद्रा बैंक का भी रिजल्ट काफ़ी अच्छा था, नेट इंटरेस्ट इनकम हर एक सेगमेंट पे, चाहे एनपीए की बात करें, बहुत शानदार यहाँ पे इंप्रूव देखने को मिला। कोटक महिंद्रा बैंक की बात, येस बैंक लिमिटेड, तो दोस्तों येस बैंक लिमिटेड को भी आपका नज़र होना चाहिए, इसका भी रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया कल सैटरडे के दिन और जिस वजह से शेयर भी हमने देखा लास्ट डे फ्राइडे के दिन मार्केट गिरावट होने के बावजूद भी दो परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। तो कल इसका एक्चुअल में इंपैक्ट देखने को मिलेगा मार्केट के अंदर। नेक्स्ट हम बात करें कुछ ऐसे ही कंपनी का शेयर जो कि कल रिजल्ट आउट करेगा, ध्यान से देखना, रिलैक्सो फुटवेयर, जो कि फुटवेयर बहुत ही ज़्यादा मतलब गिरावट में चलने वाला सेक्टर है। अभी थोड़ा थोड़ा रिकवरी हमें देखने को मिला लास्ट एक डेढ़ महीने पे, बट फिर भी वो जो रिकवरी चाहिए था वो हमें देखने को नहीं मिला, फिर भी कुछ हद तक रिकवर हो चुका है। तो इसके ऊपर आपका नज़र होना चाहिए, ठीक है। और नेक्स्ट शेयर है दोस्तों हमारे लिस्ट में एस आर एफ लिमिटेड, ये केमिकल सेक्टर का बहुत शानदार कंपनी। तो आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि एस आर एफ अगर अच्छा किया या ख़राब किया, जो भी होगा एक आइडिया आपको मिल जाएगा कि नेक्स्ट जब DEEPAK nitrite, Atul limited, Aarti industry का रिजल्ट आउट होगा, किस टाइप का रिजल्ट प्रेजेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ इंडिविजुअल शेयर्स। अब चले मैं आपको सीधा कुछ पीडीएफ के ऊपर लेके चलता हूँ, वहाँ पे जाके कुछ इंपॉर्टेंट ग्रुप ऑफ शेयर्स के ऊपर भी बातचीत करेंगे। तो दोस्तों शुरू करेंगे, पर उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना, रिलायंस के ऊपर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। तो दोस्तों देखिए निफ्टी फिफ्टी में है तो पचास शेयर, बट निफ्टी फिफ्टी को चलाता है उसमें रहने टॉप टेन वेटेज वाले कंपनी का शेयर। इसमें दोस्तों आप एच डी एफ सी को हटा दीजिए क्योंकि ऑलरेडी ये मर्ज हो चुका है और ये जो आपको रिपोर्ट मैं दिखा रहा हूँ हर महीने एंड पे ये रिपोर्ट पब्लिश होता है एक्सचेंज द्वारा। तो यहाँ पे बेसिकली एच डी एफ सी जिस वजह से आपको दिखाई देगा। तो सबसे ज़्यादा जो हाईएस्ट वेटेज है आज रिलायंस इंडस्ट्री का, ऑब्वियसली कल इसका रिलायंस मतलब रिलायंस का जो क्वार्टर वन का इंपैक्ट भी देखने को मिलेगा। HDFC Bank हो गया, आई सी आई सी आई बैंक हो गया, ऑफकोर्स क्वार्टर वन के रिजल्ट, Infosys लिमिटेड फ्राइडे के दिन इतना ज़्यादा गिरावट, ITC limited obviously share peak में चल रहा है, टाटा कंसल्टेंसी लास्ट डे भी गिरावट हुआ, लार्सन एंड टुब्रो लगातार बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट मिल रहा है, बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है, Kotak Mahindra bank last day quarter one का रिजल्ट उसका impact, Axis bank limited banking sector. तो ये जो टॉप टेन है इसके ऊपर आपका नज़र होना चाहिए। उसके साथ साथ सेक्टरल वाइज बात करें तो फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर ऑब्वियसली, क्योंकि कल दोस्तों बैंक निफ्टी के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा, फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर के ऊपर भी बहुत कुछ डिपेंड करेगा क्योंकि इसका वेटेज बहुत ज़्यादा है, थर्टी सेवन परसेंट के ऊपर है। उसके साथ साथ आईटी सेक्टर को भी आप इग्नोर नहीं कर सकते क्योंकि फ्राइडे के दिन बेसिकली आईटी सेक्टर में ही सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिला था और ये सेकेंड हाईएस्ट वेटेज वाला सेक्टर है मार्केट का, तो इसके ऊपर भी आपका नज़र जरूर होना चाहिए। बाकी दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक ले टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।